दोस्तों, आप भी एक कार ड्राइवर हैं या एक कार लेना चाहते हैं या एक कार चलाते हैं और आप नए हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला हूं। जैसे कि हमारी कार रोड पे चलते समय कभी भी पंचर मार दे तो हम Stepanie Kaise badlen 5 minut में। इस वीडियो को अंत तक देखेंगे तो इस वीडियो में मैं आपको स्टेपनी बदलने का पूरा सही तरीका बताने वाला हूं। दोस्तों, सबसे पहले आपको गाड़ी को साइड में खड़ी करना है लेवल जगह पे और हैंड ब्रेक लगाकर ही कार को खड़ी करें। उसके बाद आपकी जहां स्टेपनी और जग या रिंच पाना रखा है उस जगह को ओपन करें। जैसे कि मेरी कार में पीछे डिग्गी है तो मैं डिग्गी को ओपन करता हूं और इसमें से निकालता हूं। ये रहा स्टेपनी और ये जग और ये रिंच। इसके माध्यम से मैं सबसे पहले दोस्तों सबसे पहले हम ये चारों स्क्रू को दो दो चूड़ी उतार लेंगे। मेरे कहने का मतलब है इन चारों बोल्टों को ढीला कर लेंगे और यदि आप इनको पहले ढीला नहीं करेंगे और जग पहले लगा देंगे, जग लगाकर गाड़ी को उठा देंगे और इसको खोलेंगे तो ये पहिया आपका घूमने लगेगा और ये खोलने में काफ़ी परेशान हो जाएंगे आप। तो सबसे पहले आप हैंड ब्रेक लगाकर जग बाद में लगाएं, पहले ये चारों स्क्रू को पौना के माध्यम से ढीला कर लें। उसके बाद आप जग लगाकर गाड़ी को उठाएं और बड़े आसानी से इस व्हील्स को, पहिया को बाहर निकालें और दूसरा वाला ये पहिया बड़े आसानी से सावधानी पूर्वक लगा दें और पूरी अच्छी तरीके से चारों स्क्रू को टाइट कर दें। और टाइट करने के बाद आपकी स्टेपनी लगकर एकदम कंप्लीट हो गई और आप जहां भी जा रहे हैं आप बेधड़क 5 मिनट में स्टेपनी बदल के जा सकते हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा? यदि अच्छा लगा हो तो कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलता हूं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।